हमारी धर्ती अनेक खुबसूरत करिश्मों से भरी हुई है और कभी-कभी हमें इस खुबसूरत धर्ती पर रहने का शुकर मनाना चाहिए क्योंकि इसमें घटने वाली कुछ चीजे हमें बार-बार सोचने पर मजबूर कर देती है तो चलिए जानते हैं धर्ती पर होने वाले कुछ ऐसे ही अद्बुद करिश्मों के बारे में जिनके बारे में जानकर आपके होश उड़ जाएंगे ब्लड फॉल अंटार्टिका जो की पूरी तरह से बरफ से कैद है पर बरफ की इस सफेदी में एक लाल रंग की चीज लोगों का ध्यान खीचती है इस गलेशर में बरफ की इस दिवार में एक लाल रंग का जरना बहता है मेक मूडर ड्रै वेले में ये लाल रंग का लिक्विड मानो ऐसे लगता है जैसे के खून हो और बहुत टाइम तक साइंटिस्ट के बीच ये बहस का मुद्दा बना हुआ था कुछ साइंटिस्ट इसे खून समझ रहे थे पर जाच में कुछ और ही मिला उसके बाद साइंटिस्ट को यकीन था के ये लाल रंग की काई होगी जो कि बरफ और पानी के साथ मिक्स हो गई होगी पर जाच में ये थोरी भी गलत निकली और अंत में जब इसके मॉलिक्यूल्स को चेक किया गया तब पता चला ये मॉलिक्यूल्स F203 है जो कि आईरेन ओक्साइड है मतलब ये लाल रंग की चीज और कुछ नहीं जबकि जंगाल थी जो कि पानी में बहुत ज़्यादा मात्रा में थी फ्लोटिंग आइलेंड या फिर तैरने वाले टापू आपने अभी तक पानी में तैरने वाली बहुत सारी चीजों के बारे में सुना होगा जैसे के लकडी, प्लास्टीक, बोट, बरफ और जानवर पर एक जगा ऐसी भी है जहाँ पूरे के पूरे टापू तैरते हैं और ये जगा है हमारा खुबसूरत भारत इंडिया के मनीपूर में एक लोकटक लेक है जिसके टापू तैरते हैं इवन एक जगा से दूसरी जगा पर भी शिफ्ट हो जाते हैं ये जील इंडिया के नोर्थ वेस्ट में साफ पानी की सबसे बड़ी जील है और इसमें मौनसुन के दिनों में टापू एक जगा से दूसरी जगा पर पहुच जाते हैं और सुखे के मोसम में ये टापू डूब जाते हैं इन टापू को फुमडिस कहा जाता है और इस लेक के सबसे बड़े फुमडिस का एरिया तकरीबन 40 किलोमेटर का है बहुत सारे टापू पर लोगों के घर भी हैं जो कि जादतर मचुआरे हैं इवन फुमडिस पर एक स्कूल और एक पार्क भी है जो कि दुनिया का पहला तैरता हुआ पारक है एक्चली ये टापू बड़ी बड़ी घास की जड़ों, सबजियों, मिट्टी और खाथ से बना हुआ है और बारिश के दिनों में इसमें गैस भर जाने के कारण ये टापू पानी पर तैरने लगते हैं और उन दिनों में इनका सरफेज किसी ट्रैंपोलिन जाता हो जाता है लाइट शो लेक मारा की आबो, वेनेजवाला की ये जील बहुत सुन्दर और शान जील है ये जील सिर्फ दिन में शान्त है, क्योंकि रात होते ही यहाँ बिजली गड़कने लगती है और हर रोज यहाँ सैकड़ो बर बिजली गिरती है, जो कि रात में इसे धर्ती का सबसे डेंजरेस प्लेस बना देता है यहाँ किसी भी और जगा के मुकाबले सबसे जादा बिजली गिरती है इवन कभी-कभी तो एक ही जगा पर दो बार, जो कि कहीं भी और नहीं होता पर जैसे ही सुबा होती है, यह बिजली गड़कना बंद हो जाती है जो कि काफी अजीब बात है यहाँ तक्रीबले 160 दिन तुफान भरे होते हैं और पूरे साल में यहाँ 10 लाग से भी ज़्यादा बार बिजली गिरती है मतलब एक दिन में 3287 बार यहाँ बिजली गिरती है एक्चली इसके पीछे का रीजन है हीट और मोईस्टर जो कि पहाडों से टकरा कर इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज क्रियेट करते हैं और रात में जैसे यह टमपरेचर कम होता है यह प्लेस किसी लाइट शो जैसा बन जाता है कैरला के मल्लाव पुरम पुनानी बीच पर समुंदर को दो हित्तों में बढ़ते देखा जा सकता है जो की देखने में आँखों को सुकून देता है 2018 इंडिया के कैरला में जब भ्यंकर बाड आई थी तब बहुत सारे लोगों के घर तबाह हो गए थे पर इस दोरान प्रक्रीती ने एक खुबसूरत क्रियेशन क्रियेट की जब पानी इस जगह से वापिस चला गया तब बहुत सारी रेथ मल्लाव पुरम के पुनानी बीच पर कुछ इस तरह ही कट्टी हो गई कि इस से तक्रिबन आधा किलोमीटर लंबा पतला ट्रैक त्यार हो गया था जो कि ऐसा लगता है मानो समुंदर को दो हिस्तों में बाट रहा हो और एक्चली माल्द वीव जैसी फील देता है फिलहाल ये एरिया बहुत सारे टूरिस के घूमने का केंदर बन चुका है हैस्डेलन लाइट नोर्वे की हैस्डेलन वैली के 12 किलोमीटर एरिया में कुछ ऐसा घटता है जो कि आप सोच भी नहीं सकते यहां आफमन में लाल, पीली, सफेद और चमकीली लाइट देखने को मिलती है कभी-कभी ये लाइट जमीन के बहुत नस्दीक होती है और कभी-कभी ये आफमन में बहुत उपर कभी ये लाइट एक जगा से दूसरी जगा पर बहुत तेज ट्रावल करती है और कभी कभी बहुत धीरे-धीरे कभी कभी ये लाइट 5 या 10 सेकिंड के लिए होती है और कभी कभी ये लाइट कई गंटों तक रहती है ये करिश्मा दिन और रात दोनों टाइम देखा जा सकता है और रात में बहुत खुबशूरत लगता है कुछ लोग पहले इस घटना को एलियन्स के साथ जोड रहे थे चार देशकों से चल रहा ये लाइट शो आज भी साइंटिस का दिमाग खराब किये हुए है कुछ कहते हैं कि जील में रेडियो एक्टिव पार्टिकल्स की वज़ा से ऐसा होता है जबकि कुछ का मानना है कि वैली का निचला सर्फेज बहुत ज़्यादा सल्फिरिक एसिड कंटेन करता है और जब ये पानी के कॉंट्रैक्ट में आता है ये लाइट प्रेड यूस होती है पर कोई भी इस बात पर शूर नहीं है ट्विन विलेज कोडिनी गाउं ये गाउं बहुत फेमस है क्योंकि इस गाउं में बहुत धेर सारे ट्विन्स पैदा होते हैं इस गाउं में तकरीबन 2000 परिवार रहते हैं और इसमें से 450 पैदा हुए बच्चे ट्विन्स हैं वैसे तो twins पैदा होने की ratio 1000 में से केवल 9 है वही कोडिनी गाउं में ये ratio 45 की है 2016 में इस पहली को सुलजाने के लिए बहुत सारे scientists यहां आए और बच्चों के बालों और saliva का sample लेकर गए ताकि इसके पीछे का reason जान सकें पर DNA report से किसी भी तरह का खुलासा नहीं हो पाया जहां इंडिया वर्ड में सबसे कम twins वाले देशों में से एक है वही कोडिनी वर्ड के सबसे ज़्यादा twins वाले गाउं में से एक है और researchers का मानना है कि इस गाउं के पानी में ही कुछ ऐसे content है जिससे के यहाँ twins पैदा होते है devil's cattle falls Minnesota waterfall USA में स्थित ये waterfall पहली लेजर में काफी सुन्दर और साधारन जर्णा लग सकता है इस जर्णे के दो पार्ट हैं left वाला जर्णा उपर से बहता है और right वाला जर्णा थोड़ा नीचे से और अब mystery start होती है ये जो right वाला जर्णा है ये तो clearly नदी में mix होता है पर ये जो left वाला जर्णा है इसका पानी इस नदी में नहीं मिलता yes जब भी लोग इस जर्णे में लकड़ी का टुकड़ा डालते हैं तो ये नदी के किसी भी हिस्से से बाहर नहीं निकलता और हमेशा के लिए गुम हो जाता है scientist को जब इस बात का पता चला तो वो वहाँ आए और उन्होंने इसमें धेर सारे colors और धेर सारी pink pong balls गे री पर ये colors और balls इस नदी में कहीं भी नजर नहीं आए तो फिर ये पानी जाता कहां होगा हाला कि इसका पूरी तरह से आंसर नहीं मिला है पर ये पानी जमीन के नीचे जाता है और वैसे ये पानी कहीं न कहीं किसी नदी में मिक्स होता होगा पर आज तक ये पानी कहां जाता है इसका पता नहीं चल पाया है यूके का स्टोन हेज भी किसी मिस्ट्री से कम नहीं है फिलाल टूरिस के लिए बना ये अट्रैक्शन बहुत सारे साइंटिस का ध्यान अपनी और खीचता है ये स्टोन हेज पांच हजार साल पहले बनाने शुरू किये गए थे और ये बात इस स्टोन हेज को और भी यूनीक और इंटरस्टिंग बना देती है क्योंकि पांच हजार साल पहले इतनी टेकनोलिजी भी डेवलप नहीं हुई थी तब ना तो क्रेंज थी और ना ही कुछ और तो ये इतने भारी पत्थर सिधे खड़े कैसे किये गए और इससे भी ज्यादा रोचक बात ये है कि एक पत्थर दूसरे के उपर कैसे रखा गया होगा साइंटिस का मानना है कि या तो इन पत्थरों को लकड़ी के उपर लाद कर और इने धीरे धीरे घसीट कर बनाया गया होगा और यहां पिर इन्हें रसी से खीच कर बनाये गया होगा पर ये भी काम बहुत टफ है मान लिया इन्हें बना भी लिया गया पर आखिर भुकंप में ये गिरते क्यों नहीं और में बात आखिर ये बनाये क्यों गए शायद इसका जवाब भी बनाने वालों के साथ ही चला गया दोर टू हेल तुर्कमेनिस्तान में 226 फीट चोड़ा और 98 फीट गहरा एक गढ़्धा है जो कि जल रहा है ये गढ़्धा कोई वलकैनो और या फिर कुदरती आग उगलने वारी जगा नहीं है जबकि इंसान के द्वारा गलती से बनाया गया एक करिश्मा है 1971 में जब इंजीनिर्स ने तेल की खोज में मशीन से गढ़्धा किया तो उसमें से गैस निकलने लगी जो कि जहरीली मिथेन गैस थी गैस आसपास के इलाकों में ना फैल जाए इसके लिए इंजीनिर्स ने इस गैस से छुटकारा पाने के लिए इसमें आग लगा दी और वो उमीद कर रहे थे के ये आग कुछी दिनों में बंद हो जाएगी पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ दिन धीरे धीरे हफतों में तबदील हो गए और हफते महीनों में और महीने सालों में इवन ये आग आज भी जल रही है और फिलाल तुर्कमेनिस्तान में ये एक टूरिस प्लेक बन चुका है तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपको कौन सा जूबा सबसे अच्छा लगा मुझे कमेंट में जुरूर बताएं आप मुझे फेस्बूक और इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए प्लीज लाइक और सब्सक्राइब हाँ चानल गुडबाए टेक कियर